हमने फर्स्ट चैप्टर में हड़प्पन सिविलाइजेशन को देखा था कि कैसे पहले एक सिविलाइजेशन डेवलप होती है इंडिया के अंदर। उसके बाद हमने देखा कि किस तरह से नए नए जो किंगडम्स हैं वो सेटअप होते हैं इंडिया में, Mauryan empire, Gupta empire, Cholas, Cheras, Pandyas, we have covered everything now. लेकिन हमने एक चीज़ वहाँ पर नहीं देखी थी, वो है सोशल लाइफ। तो आपके जो थर्ड चैप्टर है हिस्ट्री की, उसमें दे रखा है सोशल लाइफ के बारे में, तो वो चैप्टर है kinship caste and class, that is chapter 3। तो हम उसको देखने वाले हैं आज, और काफ़ी जो टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं मैं आपको एकदम इंटरेस्टिंग वे में समझाऊंगा। ओके, तो hi guys, this is Ankit, you are watching Humanities Lover, let's get started. तो हम देखते हैं, स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। ओके, तो देखो पहले मैं आपको बता देता हूँ इस चैप्टर के बारे में, about this chapter introduction. In the first chapter we saw we saw the we saw about the first civilization in India. Okay, first chapter में हमने हड़प्पन सिविलाइजेशन को देखा था। यहाँ पर सेकंड जो है हमने चैप्टर में देखा था नए नए जो किंगडम्स डेवलप होते हैं उनकी इकोनॉमिक और सोशल लाइफ वगैरह we have covered. Okay, now in this chapter we are going to discuss the social life of the citizen. यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि इस चैप्टर में हम क्या देखेंगे, सोशल लाइफ देखेंगे सिटीजन की। तो यहाँ पर सोशल लाइफ का मीनिंग क्या है, okay, what is the meaning of social life. तो यहाँ पर मैंने आपको कुछ एग्जांपल्स लिखे हुए हैं यहाँ पर, जैसे कि सोशल लाइफ में इंक्लूड होता है caste system, marriages, rules, kinship, gotra, social differences etcetera. तो यहाँ पर जो महाभारत है ना, वो यहाँ पर एविडेंस है इस सोशल लाइफ का, यानी कि यहाँ पर जो भी सोशल लाइफ की चीज़ें हमने हिस्टोरियंस ने कवर की हैं कि Caste सिस्टम क्या था, एवरीथिंग, तो उसका जो पूरा एविडेंस है ना, किसके बेसिस पे ली है इन्फॉर्मेशन, तो वो ली है महाभारत के बेसिस पे। तो यहाँ पर हम देखेंगे किस तरह से उन्होंने किया है। ओके, नाउ टॉपिक्स कवर्ड। तो यहाँ पर हम कौन कौन से टॉपिक्स देखने वाले हैं, the critical edition of Mahabharata. यहाँ पर एक, एक टाइम ऐसा आता है कि जो हिस्टोरियंस वो क्या करते हैं, क्रिटिकल एडिशन बनाते हैं महाभारत का, उसको पूरा जो है कवर करते हैं कि किस तरह से जो हिस्टोरी स्टोरीज वगैरह हैं वो डिफरेंट पार्ट में है महाभारत से रिलेटेड। ओके, तो उसके बेसिस पर सोशल लाइफ लोगों की पता लगती है कि किस तरह से सोशल लाइफ थी लोगों की। उसके बाद देखेंगे फैमिलीज़ के बारे में, क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस थे। पैट्रिलिनी, मैं मीनिंग बताऊंगा आपको पैट्रिलिनी का क्या मीनिंग होता है। उसके बाद हम देखेंगे रूल्स ऑफ मैरिजेस, मैरिजेस मतलब वहाँ पर जो है टाइप्स ऑफ मैरिजेस भी थी और कुछ रूल्स भी रेगुलेशंस भी थे मैरिजेस के। Then we cover, we will cover the gotra. Okay, वो gotra of women and what were the rules of gotra. Then we will cover at last social differences, the varna system. Okay, आपने छोटी क्लास में देखा होगा varna system, we will cover this. Please listen carefully to solve two MCQs at the end of this video. हर वीडियो की तरह इसमें भी दो एमसीक्यूज है लास्ट में, आप अगर अच्छे से लेक्चर को सुनेंगे तो आप कवर कर सकते हैं दो एमसीक्यूज को। नाउ पहला टॉपिक है the critical edition of Mahabharata. देखो यहाँ पर क्या है कि हम यहाँ पर देख रहे हैं सोशल लाइफ देख रहे हैं सिटीजन की। ओके, तो यहाँ पर हम सोशल लाइफ किस टाइम पीरियड से किस टाइम पीरियड की देख रहे हैं, तो वो है 600 BCE to 600 CE, before common era to common era. Okay, तो यहाँ पर हम बी सी ई से लेकर 600 बी सी ई तक देख रहे हैं सोशल लाइफ लोगों की। तो यहाँ पर क्या है, द टेक्स्ट और evidence historian use is Mahabharat because it was done before few years ago. यानी कि यहाँ पर देखो, हम यहाँ पर जो टेक्स्ट यूज कर रहे हैं ना एविडेंस, वो है यहाँ पर महाभारत। ओके, महाभारत हम क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि ये जो टाइम पीरियड है ना, इस टाइम पीरियड के कुछ समय पहले ही महाभारत हुई थी। तो उसमें क्या था कि ऐसा तो है नहीं कि अब महाभारत हुई है तो खाली वो महाभारत को रिकॉर्ड करेंगे, वहाँ पर जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, सोशल लाइफ होगी, उसको भी वो वहाँ पर राइट करेंगे। ओके, इसलिए हमने महाभारत टेक्स्ट को यूज़ किया है। ओके, क्योंकि वो इस टाइम पीरियड से कुछ समय पहले हुई थी। ओके, और हमें इस टाइम पीरियड की पूरी सोशल लाइफ चाहिए लोगों की, क्योंकि हमारी एंशिएंट हिस्ट्री हम कवर कर रहे हैं। Now historian in twenty century think to use Mahabharat and construct the social life of the people. Okay, तो ये एक ऐसा टाइम आया ट्वेंटी सेंचुरी ने, ट्वेंटी ट्वेंटी सेंचुरी में कि जो महा हिस्टोरियंस ने ये सोचा कि उन्हें क्या करना है, लोगों की सोशल लाइफ के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी है। ओके, तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, उन, उन्होंने सोचा कि हमें क्या करना है, क्रिटिकल एडिशन प्रिपेयर करना है, यानी कि हमें डिफरेंट डिफरेंट जो पार्ट्स में महाभारत को लेकर के जो डिफरेंट डिफरेंट स्टोरीज हैं उनको कलेक्ट करनी है। वहाँ पर हमें देखना है कि किस तरह से यहाँ पर जो लोगों की सोशल लाइफ है, ओके, लोगों की जो सोशल लाइफ है उसके बारे में क्या क्या लिखा गया है, जिसके बेसिस पे हम सोशल लाइफ को रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। तो उसके बाद क्या हुआ, इसलिए वहाँ पर क्रिटिकल एडिशन प्रिपेयर किया गया महाभारत का। Okay, the leader of this project was V S Sukthankar. तो ये इस प्रोजेक्ट का लीडर किसको बनाया, वी एस सुक्थांकर को। तो वी एस सुक्थांकर कौन है, इनका फुल नेम है विष्णु सीताराम सुक्थांकर। ये इंडियन है, संस्कृतिस्ट हैं ये, ओके, और ये इंडिया के रहने वाले थे। तो इन्होंने क्या किया था, एक हिस्टोरियन थे ये वी एस सुक्थांकर, ये लीडर थे उस प्रोजेक्ट के। अब इस प्रोजेक्ट में करना क्या था, इस प्रोजेक्ट में ये था ना कि डिफरेंट पार्ट में जो है महाभारत को लेकर के डिफरेंट डिफरेंट टेक्स्ट हैं। साउथ में जाएंगे अलग मिलेगा स्टोरी से रिलेटेड, वहाँ पर कुछ सोशल लाइफ की चीज़ें भी मिलेंगी, मैरिजेस के रूल्स वगैरह एवरीथिंग। तो वहाँ पर उनको कलेक्ट करना है। इस प्रोजेक्ट को करने में लगे थे फोर्टी सेवन ईयर्स। और यहाँ पर इस प्रोजेक्ट में उन्होंने क्या किया था, थर्टीन थाउजेंड पेजेस को कवर किया था। ओके, कलेक्ट किया था उन्होंने थर्टीन थाउजेंड पेजेस को, कि यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से लेकर आए थे वो, और बहुत सारी वॉल्यूम्स भी थी साथ में, many volumes of Mahabharat. Historians also use another text for social life. ऐसा नहीं है कि हम सोशल लाइफ के बारे में यहाँ पर डिस्कवर कर रहे हैं, यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं तो हम खाली एक टेक्स्ट को यूज़ करेंगे, नहीं, मेजोरिटी ऑफ टेक्स्ट जो है वहाँ से लिया गया है महाभारत से, बट हमने कुछ और भी टेक्स्ट यूज़ किए थे आर्कियोलॉजिस्ट ने। Okay, according to historians the things written on this text were really practised. अब देखो हम यहाँ पर क्या यूज़ कर रहे हैं, महाभारत का यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पर डिफरेंट टेक्स्ट हैं। ओके, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो द्रौपदी थी वहाँ पर क्या थी उनकी आ, मतलब टाइप्स ऑफ मैरिजेस वगैरह भी यहाँ पर हम देखेंगे, मैं आपको बाद में बताने वाला हूँ। ओके, तो यहाँ पर क्या अकॉर्डिंग टू द हिस्टोरियंस, तो यहाँ पर हिस्टोरियंस के अकॉर्डिंग ये है ना कि ये जितनी भी चीज़ें हमें यहाँ पर महाभारत और कोई भी टेक्स्ट है वहाँ पर हमें देखने को मिली है, तो वो रियली इसको प्रैक्टिस करते थे, ऐसा खाली लिखा नहीं गया है। ओके, तो ये क्या क्या था, अगर आता है क्वेश्चन इसके बारे में क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत, तो critical edition of Mahabharat V S Sukthankar ने प्रिपेयर किया था। ओके, उसके लीडर वही थे, और वहाँ पर क्या था कि डिफरेंट पार्ट से जो है जो भी स्टोरीज वगैरह प्रिवेल्ड हैं उनको लेकर आना है और एक पूरा टेक्स्ट कलेक्ट करना है महाभारत का और पूरी बुक प्रिपेयर करनी है, जिसके लिए उन्होंने 47 ईयर्स लगे थे और 13,000 पेजेस को उन्होंने क्या किया था, कलेक्ट किया था और मैनी वॉल्यूम्स को, जिसके बेसिस पे उन्होंने क्या किया, सोशल लाइफ को रिकंस्ट्रक्ट किया, उसके बारे में जाना। ओके, सोशल लाइफ के बारे में क्या क्या जाना था वो हम आगे देखेंगे, आगे आपको उसके बारे में क्लैरिटी आएगी काफ़ी कुछ। Let's see the social life of the people according to Mahabharata. देखो अब क्या हुआ यहाँ पर टू थाउजेंड इन्होंने क्या किया, महाभारत का जो टेक्स्ट है उसको भाई पूरा क्रिटिकल एडिशन प्रिपेयर कर लिया। अब उसके बेसिस पे उन्होंने क्या किया, कौन कौन सी सोशल लाइफ के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की थी, पता चला था उनको, वो देखते हैं। देखो अब वहाँ पर पहला क्या था, फैमिलीज के बारे में। यहाँ पर हम ये क्या देख रहे हैं, यहाँ पर हम ये देख रहे हैं ना कि महाभारत के, महाभारत जो एक बुक है ना, उन्होंने क्या किया, क्रिटिकल एडिशन प्रिपेयर किया, उसमें से क्या क्या सोशल लाइफ के बारे में चीज़ें निकल कर आई कि वहाँ पर ये रूल फॉलो होता था, इस तरह की फैमिली थी, पैट्रिलिनी वैट्रिलिनी, जितनी भी चीज़ें थी ना वो सब हम इसमें देखने वाले हैं। ओके, इस वाले में देखने वाले हैं कि फैमिली के बारे में क्या क्या चीज़ें मिली थी। तो अगर क्वेश्चन आता है कि ये पैट्रिलिनी, मैरिजेस वगैरह जितने भी आगे के टॉपिक्स हैं उनका सोर्स क्या था, वो महाभारत ही है। Families were the large networks of people known as kinfolk. अब फैमिली क्या होती है, फॉर एग्जांपल फैमिली पूरी एक चली आती है ना, फैमिली पूरी लाइन कि यहाँ पर जो है ये ग्रैंडफादर है, फिर उसका बेटा, फिर उसका बेटा, ऐसे करके पूरा जो एक लाइन होती है, पूरी एक फैमिली साइकिल होती है, तो उसी को ही कहते हैं। तो क्या होती है family, large network of people होती है, बहुत सारे पीपल का नेटवर्क होती है फैमिली, जिसको हम अगर टेक्निकल टर्म में यूज़ करें तो किन फॉल्क बोल सकते हैं, किन फॉल्क। ओके, नाउ अब हमें महाभारत को स्टडी कर कर, ये क्रिटिकल एडिशन को स्टडी कर कर हमें ये पता लगता है कि ना उस समय दो टाइप की फैमिली थी। There were two types of families at that time. तो उनमें से पहली क्या थी, पहली फैमिली ये थी ना जो सोचती थी कि जो उनके कज़न वगैरह हैं वो भी उनकी फैमिली का पार्ट हैं। ओके, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे पूछा आपकी फैमिली में फोर मेंबर हैं, तो वहाँ पर आप क्या ले रहे हो, आपके कज़न वगैरह को इंक्लूड नहीं कर रहे हो। लेकिन वहाँ पर दो तरह की फैमिली थी जो देखती सोचती थी कि जो कज़न्स वगैरह हैं वो भी उनकी फैमिली के पार्ट हैं, और दूसरी जो नहीं सोचती थी कि जो कज़न्स वगैरह हैं, ग्रैंडफादर हो गए, ग्रैंड मदर, ब्रदर वगैरह, यहाँ पर जो उनके ताऊ वगैरह ये सब होते हैं, चाचा वगैरह, तो ये सब उनके फैमिली के पार्ट नहीं है, only mother father brother sister बस। ओके, तो यहाँ पर यही जो है ये दो तरह की फैमिली थी एट दैट टाइम। तो ये तो हमने देख लिया किसके बारे में, फैमिलीज के बारे में। दो तरह की फैमिली थी, हु थिंक कज़न जो है उनके पार्ट हैं, और जो नहीं सोचती थी कज़न उनके पार्ट नहीं है फैमिली के। नाउ अब ये पैट्रिलिनी क्या है, द आइडिया ऑफ पैट्रिलिनी। देखो हमने जो पैट्रिलिनी वर्ड है वो चैप्टर सेकंड में भी देखा था। ओके, तो पैट्रिलिनी का मतलब मैं आपको सिंपल बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखो ये राजा है। ओके, अब इसका, अब ये जब मर जाएगा तो उसका किंगडम बेटे को मिलेगा, उसका बेटा होगा, और ये वाला राजा मर जाएगा तो उसके बेटे को मिलेगा। तो ये जो ये पूरे प्रोसेस चला आ रहा है ना कि, अ, कि जो किंगडम है वो ट्रेस होता है from father to son, son to grandson and so on. तो जो पूरा प्रोसेस है इसी को ही पैट्रिलिनी कहते हैं।
तो ये जो पैट्रिलिनी है ये सोसाइटी में उस समय फॉलो होता था। ओके, प्रैक्टिस किया जाता था सोसाइटी में। Now if the king do not have any son then the brother और his brother son take the kingdom. अब कभी कभार ऐसा भी होता था कि फॉर एग्जांपल वहाँ पर कोई भी किंग है उसका कोई भी सन नहीं होगा, तो अगर कोई किंग का सन नहीं होगा तो उसका जो ब्रदर है वो क्या कर लेगा, किंगडम उसका ले लेगा, या फिर उसके ब्रदर का सन, तो ऐसा होता था। बट यहाँ पर एक चीज़ थी, women were not allowed to take kingdom. Okay, at that time women one women were not allowed to take kingdom. लेकिन हमें एक एक्सेप्शन भी मिलती है यहाँ पर देखने को प्रभावती गुप्ता के केस में। ओके, तो प्रभावती गुप्ता कौन थी? She was the daughter of Chandragupta second. Okay, Chandragupta second की एक थी डॉटर थी, लेकिन वहाँ इस, इस वाले केस में एक्सेप्शन क्यों देखने को मिलती है, क्योंकि चंद्रगुप्त सेकंड ने क्या किया था, अपनी बेटी को डॉटर को यहाँ पर किंगडम दिया था। लेकिन यहाँ पर रूल क्या था कि, कि कोई भी जो वुमेन है उस उनको नहीं मिलेगा, were not allowed to take kingdom, उनको किंगडम नहीं मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर चीज़ें थी जिससे हमें देखने को मिलता है ना कि अगर कोई भी रूल वहाँ पर बनाया जा रहा है तो उसको यूनिवर्सली हर जगह फॉलो नहीं किया जा रहा। ओके, तो पैट्रिलिनी का मतलब है किंगडम फादर टू सन होगा, फिर सन उसका बेटा लेगा, फिर उसका बेटा, ऐसे चलता रहेगा किंगडम के बारे में राज्य में। ओके, यहाँ पर क्या था, वुमेन को अलाउ नहीं था कि वो क्या करें, कोई भी किंगडम ले, लेकिन एक्सेप्शन देखने को मिलती है प्रभावती गुप्ता के केस में। ओके, और अगर वहाँ पर किंग, किंग का भी कोई सन नहीं है तो कौन ले लेगा, ब्रदर या फिर ब्रदर का सन। ओके, तो यहाँ पर पूरा प्रोसेस था पैट्रिलिनी को लेकर के, और ये रूल था women were not allow, women को अलाउ नहीं करेंगे किंगडम के बारे में, किंगडम नहीं लेने के लिए। ओके, यहाँ पर क्या था, जो पैट्रिलिनी थी ना, इसके बारे में ऋग्वेदा में भी लिखा गया है। चार वेदा होते हैं हमारे, चार वेदा हैं, तो उसमें से जो एक ऋग्वेदा है उसमें भी उसके बारे में लिखा हुआ है पैट्रिलिनी के बारे में। मैरिजेस एंड इट्स रूल, देखो ये दो टेक्स्ट हैं, धर्मशास्त्र एंड धर्मसूत्र ना, ये दो तरह के टेक्स्ट हैं। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे गए हैं मैरिजेस के बारे में, जिसको हर किसी को फॉलो करना होता था। ओके, तो इन दोनों टेक्स्ट के अकॉर्डिंग क्या था उस समय, there were eight type of marriages. Okay, eight type of marriages थी, जिनमें से आठ को गुड, चार सॉरी आठ में से चार को गुड समझा जाता था और चार को बैड। ओके, नाउ रूल्स क्या, रेगुलेशन क्या क्या थे, इतनी तो देख ली, एट टाइप ऑफ मैरिजेस थी। ओके, नाउ इनमें से चार गुड थी और चार बैड थी। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं रूल्स एंड रेगुलेशन क्या थे। ये जो चार गुड थी ना, इनको हम कवर करेंगे आने वाले स्लाइड में, लेकिन अभी रूल्स देख लेते हैं, क्योंकि इनके अंदर मेनली क्या लिखे हैं, रूल्स रेगुलेशन भी लिखे हैं धर्मसूत्र एंड धर्मशास्त्र के अंदर। Women do not have right on the resources of her house such as kingdom. अब कोई भी क्या होगा, कोई भी वुमेन है ना, उसके घर में कोई भी रिसोर्सेज वगैरह है, उसका किंगडम वगैरह है उसके फादर का, तो उसका वुमेन का वहाँ पर कोई भी राइट नहीं होगा। ओके, अगर कोई वहाँ पर जो है एक वहाँ पर जो है फादर है और उसके सन भी है और डॉटर भी है, तो डॉटर को किंगडम नहीं मिलेगा, सन को मिलेगा, यानी डॉटर का कोई भी घर के रिसोर्सेज पर राइट नहीं है। एक्सोगैमी वर कंसिडर डिजायरेबल और गुड। एक्सोगैमी क्या, एक्सोगैमी टाइप ऑफ मैरिज है, we will cover this, cover करने वाले हम इसको कवर करेंगे आगे मैं बताऊंगा। ओके, तो यहाँ पर क्या था, इस एक्सोगैमी को ना गुड माना जाता था बहुत ज़्यादा।
They have to they have to marry at the right time with the right person. तो यहाँ पर क्या था कि उनको राइट टाइम में और राइट राइट टाइम पे और राइट पर्सन से मैरी करना होता था। ये तो अब भी है। Kanyadaan was the important duty of the father. तो फादर की इंपॉर्टेंट ड्यूटी थी कन्यादान, ओके, गिफ्ट ऑफ डॉटर। तो यहाँ ये सारे हमने क्या देख लिए, रूल्स एंड रेगुलेशन देख लिए मैरिजेस को लेकर के। लेकिन मैंने अभी आपको बताया था धर्मशास्त्र और धर्मसूत्रा में चार आठ तरह की मैरिजेस थी, जिनमें से चार जो गुड थी, तो उनमें से चार कौन कौन सी गुड थी, तो ये टाइप ऑफ मैरिजेस है सारी जो कि गुड थी और माना जाता था ये मैरिजेस बहुत अच्छी हैं, गुड प्रिवेल हैं ये। तो उनमें से पहली एंडो एंडोगैमी। एंडोगैमी क्या है? Marriage within the caste. Caste for example यहाँ पर जो है आप मतलब कोई कास्ट है और दूसरा भी जो वो है, मतलब अगर ग्रूम और ब्राइड कोई भी है तो उसकी कास्ट भी सेम है, तो विद इन द कास्ट अगर मैरिज हो रही है तो वो होती है एंडोगैमी। लेकिन अगर फॉर एग्जांपल ब्राइड की कास्ट अलग है और ग्रूम की जो कास्ट है वो अलग है, ओके, तो ये आउटसाइड द कास्ट मैरी हो रही है, ओके, सेम कास्ट नहीं है, उसको कहते हैं exogamy. Endogamy means within the caste और और exo sorry endogamy within the caste और exogamy outside the caste. Polygyny क्या होती है? A man having several wives. For example Dasharath की क्या थी, काफ़ी वाइफ्स थी, okay. Polyandry a woman having several husband. तो इसका तो हमें क्लियर एग्जाम्पल मिलता है महाभारत से। फॉर एग्जाम्पल द्रौपदी क्या थी, उनकी वुमेन थी, उनके काफ़ी हस्बैंड थे। तो यहाँ पर ये सारे क्या है, टाइप ऑफ मैरिजेस हैं, ओके। तो इन मैरिजेस के बारे में कहाँ पर लिखा है, धर्मशास्त्र और धर्मसूत्रास में लिखा हुआ है। चार तरह आठ तरह की थी, जिनमें से चार अच्छी थी और ये मैंने आपको चार बता दी हैं, रूल्स भी हमने कवर कर लिए हैं। द गोत्रा ऑफ वुमेन, देखो आपको पता होगा गोत्रा वगैरह क्या होता है, कास्ट की तरह होता है बस, बट यहाँ पर कास्ट और गोत्रा में एक डिफरेंस होता है। कास्ट बहुत सारी होती है लेकिन गोत्रा इतना ज़्यादा नहीं होते, ओके। तो कोई भी अगर गोत्र है तो उसका नाम कहाँ से होगा? तो ये सारे हम क्या कवर करें, सोशल चीज़ें कवर कर रहे हैं, सोशल लाइफ रिकंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, ओके। तो you have listen about gotra, gotra named after Vedic seers. For example कोई भी ऋषि मुनि है, भारद्वाज थे पहले, ओके, तो उनके नाम पर एक गोत्रा बनाया गया भारद्वाज, इस तरह से। तो यहाँ पर क्या आता है कि कोई भी अगर गोत्र वगैरह होगा ना तो, तो वो किसके नाम पर होगा, कोई भी वैदिक, कोई संत वगैरह होगा, कोई ऋषि मुनि, उसके नाम पर होगा, तो वैदिक सीर्स वही है, ओके। अब देखो वहाँ पर क्या थे, गोत्रा को लेकर भी काफ़ी रूल्स एंड रेगुलेशंस थे, ओके, तो हम वो कवर कर रहे हैं। The women have to give up his father gotra and adopt of their husband gotra. वहाँ पर क्या था ना कि मैरिज के बाद क्या था कि वुमेन को क्या करना होता था, फादर गोत्रा गिव अप करना होता था और अपने हस्बैंड का अडॉप्ट करना होता था, ये रूल था वहाँ का। Members of the same gotra could not marry but this rule were not universally followed, okay. लेकिन यहाँ, यहाँ पर क्या था कि कोई भी अगर मेंबर है सेम गोत्रा का है तो उसको माना जाता है कि वो कहीं ना कहीं उसी के फैमिली का ही पार्ट है, डिसेंडेंट है, कहीं ना कहीं उनका और दूसरे वाले का लिंक है आपस में फैमिली का, वो ब्रदर या सिस्टर ही है उसका, ओके। तो वहाँ पर क्या था कि मेंबर ऑफ सेम गोत्रा कोई मैरी नहीं कर सकते हैं, ये भी रूल था। लेकिन ये जितने भी दोनों रूल्स हैं ना कि गिव अप करना होगा और हस्बैंड का अडॉप्ट करना होगा, सेम गोत्रा के मैरी नहीं कर सकते, इन सबको यूनिवर्सली फॉलो नहीं किया जाता था।
इसके लिए मेरे पास एक एविडेंस है। क्या है एविडेंस? ये एग्जाम्पल लिखा हुआ है। ये क्या है? The wife of Satavahanas king continue to adopt gotra of their father after marriage and Satavahana rulers and their wife have same gotra which were against rules of gotra. यहाँ पर क्या था, सतावना हमने कवर किए थे, एक, एक किंगडम था, ओके, तो उस किंगडम के जो भी किंग्स थे ना, सतावना किंग, उनकी जो वाइफ थी ना, उन्होंने अपने फादर के गोत्रा को गिव अप नहीं किया था, छोड़ा नहीं था और अपने हस्बैंड को अडॉप्ट नहीं किया था। लेकिन रूल के अकॉर्डिंग तो ऐसा है ही नहीं ना, ये तो रूल के, ये तो रूल के अगेंस्ट है ना। रूल में क्या है, रूल में तो ये है कि फादर के गोत्रा को गिव अप करना होगा और हस्बैंड के गोत्रा को अडॉप्ट करना होगा, ओके। और यहाँ पर क्या था, कभी कभार ऐसा होता था कोई सतावना किंग है और साथ में उसकी कोई वाइफ है, ओके, दोनों का सेम गोत्रा भी होता था। लेकिन ऊपर क्या है, ऊपर ऐसा हो ही नहीं सकता कि सेम गोत्रा के मैरी नहीं कर सकते। अब ये होता हो या ना होता हो, ये मुझे मतलब इस तरह से जो है ये डिफरेंट पार्ट में हमारे इंडिया के, ओके, ये मतलब हर जगह डिफरेंट है, लेकिन उस समय ऐसे ही रूल्स थे जो कि हमें महाभारत के बेसिस पे पता लगे हैं, ओके। अब देखो यहाँ पर हम आखिरी में देख रहे हैं वर्णा सिस्टम। वर्णा सिस्टम के बारे में आपको आधा बताऊंगा इस स्लाइड में और आधा हम दूसरी वाले में कवर करेंगे, वरना वीडियो बड़ी हो जाएगी। वर्णा सिस्टम क्या है, देखो आपने वर्णा सिस्टम के बारे में काफ़ी पढ़ा होगा। तो वर्णा का मतलब है ना कि कास्ट को डिवाइड कर देते हैं डिफरेंट पार्ट में और उनको एक्यूपेशन भी डिफरेंट दे देते हैं, ओके। तो यहाँ varna system means to divide people on the basis of occupation, work was divided to people that they have to do, okay. Varna system का मतलब होता है कि कास्ट जो है ना, डिफरेंट कास्ट को डिवाइड कर देना, ओके, और किसके बेसिस पे डिवाइड करना, काम के बेसिस पे। फॉर एग्जांपल अब यहाँ पर जो है ब्राह्मण कास्ट है, सारी कास्ट है, उनको काम के बेसिस पे डिवाइड कर दिया। अब हम अ-, अभी हम काम में देखेंगे क्या क्या वर्क थे इन सबके। अब देखो यहाँ पर हमने देख ली कि वर्णा सिस्टम क्या होता है। वर्णा सिस्टम का मतलब है किसी भी काट, कास्ट को क्या करना, डिवाइड कर देना, किसके बेसिस पे, एक्यूपेशन के बेसिस पे डिवाइड कर देना। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने अभी, अ, ये रहा, यहाँ पर हमने कवर किया है, ओके, ये देखो, ये देखा था ना हमने। अब उनका एक्यूपेशन देख लेते हैं कि इनका काम क्या था जिसके बेसिस पे इनको डिवाइड किया गया था। तो ब्राह्मण का काम क्या था उस समय, स्टडी एंड टीच वेदास। पहला ये था कि जो वेदा वगैरह उसको स्टडी करेंगे, टीच करेंगे, सेक्रीफाइस परफॉर्म करेंगे, गिफ्ट कोई भी अगर दे रहा है, क्षत्रिय क्या करते थे, किंग वगैरह थे, इनको गिफ्ट देते थे, तो ये गिफ्ट को रिसीव करेंगे। क्षत्रिय जो थे मेनली किंग वगैरह थे, इसमें प्रीस्ट वगैरह आ गए, क्षत्रिय में किंग। तो यहाँ पर जो भी किंग्स थे उनका काम ये था कि वो क्या करेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे पीपल को और वॉरफेयर में एंगेज होंगे, लड़ाई झगड़े करेंगे, जस्टिस प्रोवाइड करेंगे, न्याय, study Vedas and get sacrifice perform. यहाँ पर ये सेक्रीफाइस खुद नहीं करेंगे बल्कि ये ब्राह्मण आगे उनके लिए कोई यज्ञ वगैरह करेंगे, यज्ञ वगैरह। ये स्टडी करते थे वेदास को, ओके, ये भी स्टडी करते वेदा को, ये भी। वेश्यास का काम क्या था, एग्रीकल्चर करना, पैस्टोरलिज्म, ट्रेड, यहाँ पर मतलब यहाँ पर एनिमल को रियरिंग वगैरह करते हैं एनिमल की पैस्टोरलिज्म में, ओके। एग्रीकल्चर है, ट्रेड, यहाँ पर कौन थे, फार्मर्स, मर्चेंट वगैरह, ट्रेडर वगैरह इंक्लूड थे। शूद्राज लास्ट में थे, ओके, लास्ट में थे वर्णा सिस्टम के लास्ट में शूद्राज।
इनका क्या क्या था, सर्व ऑल द अबव वर्ना, इन सब की सेवा करना। यहाँ पर सारे वर्कर वगैरह सर्वेंट वगैरह इंक्लूडेड थे। ओके, तो यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर ये पूरा जो है हमारा वर्ना सिस्टम। ओके, तो पूरा वर्ना सिस्टम था, काम के बेसिस पे कास्ट का डिवीजन था कि ये काम कर सकते हैं, उस तरह से ये डिवीजन था। ओके, लेकिन यहीं पर ये डिवीजन खत्म नहीं होता, आगे भी है, तो वो हम नेक्स्ट वाली वीडियो में कवर करेंगे। ओके, तो ये सारे जो है हमने क्या देखे, काम देखे हैं इनके। ओके, नाउ तो एक क्विज टाइम है। ओके, देखते हैं आपने कितने अच्छे से लेक्चर को सुना है। First question is name the rulers whose wife not follow the rules of gotra. मैंने आपको बताया था कि एक रूलर थे जिनकी वाइफ गोत्रा के रूल्स को फॉलो नहीं करते थे। ओके, तो रूलर्स का नाम बताना है। Question two, which caste was placed at last in the varna system. Varna system में क्या थे, काफ़ी कास्ट, मतलब काफ़ी नहीं, चार कास्ट थी। ओके, तो उनमें से लास्ट में कौन सी थी?